Hello everyone, this is Mayank Mahajan. Welcome to my channel. If you find my videos useful, so please like, subscribe and share my videos. अगर आपको मेरी प्रीवियस वीडियोस देखनी है तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। Now forward to next question, question number third. First part, Irfan says that he has seven marbles more than five times the marbles Parmeet has. Irfan has 37 marbles. How many marbles does Parmeet have? So आपको क्या बोला? Irfan says that he has seven marbles more than five times marbles Parmeet has. So आपको बोला है कि जो इरफान के पास मार्बल्स है वो सात ज़्यादा है पाँच टाइम परमीत के, और इरफान के पास आपको दिए भी कि टोटल थर्टी सेवन मार्बल्स है, तो बोला परमीत के पास कितने मार्बल्स होंगे। तो इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हमें परमीत को पूछा है कि परमीत के पास कितने मार्बल्स है, तो उसको हम क्या लेट कर लेंगे, एक्स लेट कर लेंगे। तो पहले हम क्या लिखेंगे, let Parmeet has marbles equal to x। तो सबसे पहले मैंने क्या लिखते हैं यहाँ पर, परमीत के पास कितने मार्बल्स हैं, एक्स मार्बल्स हैं। अब इरफान की बात करते हैं, Irfan has marbles. So Irfan के पास कितने मार्बल्स है वो लिखना है हमें। तो क्या बोला, seven marbles more than five times the Parmeet has. पहले तुम लिख लेते हैं फाइव टाइम्स परमीत हैज। तो फाइव टाइम का मतलब हुआ फाइव एक्स है ना, five times marbles Parmeet has, मतलब परमीत के पास तो एक्स मार्बल्स है, तो इसका फाइव टाइम्स कितना हुआ, फाइव एक्स। उसमें क्या बोला, सेवन मोर, मतलब प्लस सेवन। ठीक है, आपको इक्वेशन बनानी आनी चाहिए कि five times marbles Parmeet has more और सेवन क्या थे उसमें मोर थे, ये हो गया। लेकिन ऑल्सो हमारे पास क्या बोला है, ऑल्सो बोला है कि इरफान के पास जो मार्बल्स है वो कितने हैं, थर्टी सेवन। ये भी इरफान के पास मार्बल्स है और ये भी इरफान के पास मार्बल्स, दोनों आपको दिए हो, तो इसका मतलब इन दोनों को हम क्या कर सकते हैं, इक्वेट कर सकते हैं। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बनेगा हमारे पास, हम दोनों को इक्वल कर सकते हैं। फाइव एक्स प्लस सेवन किसके इक्वल लिख सकते हैं हम यहाँ पर, थर्टी सेवन के, और यहाँ से हम निकालेंगे एक्स की वैल्यू। तो पहले क्या होगा, यहाँ पर सेवन प्लस का है, दूसरी साइड जाके हो जाएगा माइनस का, यहाँ बन जाएगा थर्टी और यहाँ होगा फाइव एक्स। देन फाइव यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पे जाके डिवाइड हो जाएगा, सो फाइव सिक्स था थर्टी, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स। तो मतलब परमीत के पास कितने मार्बल्स आए, सिक्स मार्बल आए। तो हम क्या लिखेंगे, therefore Parmeet has marbles equal to six. ठीक है, एक्स की वैल्यू जो थी वो परमीत के मार्बल्स थी और परमीत के मार्बल्स कितने आ गए यहाँ पर, सिक्स आ गए। So moving to next question, question number सो नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। So second part is Lakshmi's father is 49 years old. He is 4 years older than 3 times Lakshmi's age. What is Lakshmi's age? आपको क्या बोला है कि लक्ष्मी के जो फादर है उनकी जो एज है वो हमारे पास 49 इयर्स ओल्ड है वो, और वो क्या बोला और साथ में कंडीशन दी है कि वो 4 साल बड़े हैं 3 टाइम्स लक्ष्मी की एज से। तो आपको बोला लक्ष्मी की एज को फाइंड आउट करो। तो जैसे प्रीवियस क्वेश्चन किया उसी तरह एक क्वेश्चन बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको बोला है लक्ष्मी की एज फाइंड आउट करनी है, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, let Lakshmi's age equal to x years. ठीक है, लक्ष्मी की एज हमने कितनी ले ली यहाँ पर, एक्स ईयर्स ले ली। अब आपको क्या बोला गया, फादर्स एज लिखते हैं हमारे पास, फादर्स एज। तो क्या बोला फादर्स एज में आपको यहाँ पर बोला है he is 4 years older than 3 times Lakshmi's age. तो 3 टाइम्स लक्ष्मीज एज का मतलब क्या हुआ, थ्री एक्स है ना, लक्ष्मी की एज एक्स थी, उसका 3 टाइम्स कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा। और क्या बोला, 4 इयर्स ओल्डर, ओल्डर का मतलब होता है ज़्यादा, बढ़ गए, बड़े, 4 साल बड़े हो गए, मतलब 4 साल हमें प्लस करना है। तो थ्री एक्स प्लस फोर बन गई फादर की एज। साथ में ईयर्स भी लिख लेते हैं। नेक्स्ट ऑल्सो आपको क्या बोला गया है, साथ में फादर की एज आपको फिर से दे के रखी है यहाँ पर, वो दी है 49 ईयर्स। आपको बोला कि फादर 49 ईयर्स है, तो देखो ये दोनों हम क्या कर सकते हैं, इक्वेट कर सकते हैं, ये भी फादर की एज है और ये भी फादर की एज है। सो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारे पास क्या हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस फोर हम किसके इक्वल लिख लेंगे यहाँ पर, 49 के। सॉल्व करते हैं इसको। सो देखो यहाँ पर 4 यहाँ प्लस का है, दूसरी साइड जाके माइनस हो जाएगा, 49 माइनस फोर हो गया 45, यहाँ पे बन गया थ्री एक्स। अब यहाँ पर 3 मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी साइड जाके हमारे पास हो जाएगा डिवाइड। सो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, वन कैरी के यहाँ पे 15 बन गया। देन एक्स की वैल्यू आ गई 15, और एक्स हमने क्या माना था, लक्ष्मीज एज। सो लक्ष्मी की एज हमारे पास कितनी आ गई, Lakshmi's age equal to 15 years. तो लक्ष्मी कितने ईयर्स की है, 15 ईयर्स की। Moving to next part. So next part is third part. People of Sundargram planted trees in the village garden. Some of the trees were fruit trees. The number of non-fruit trees were 2 more than 3 times the number of fruit trees. What was the number of fruit trees planted if number of non-fruit trees planted was 77? So आपको क्या बोला गया यहाँ पर, जो सुंदरबन में जो लोग हैं उन्होंने क्या किया, ट्रीज प्लांट किए हैं विलेज में। देन क्या किया उन्होंने, कुछ जो फ्रूट ट्रीज हैं वहाँ पर और कुछ क्या है वहाँ पर नॉन फ्रूट ट्रीज हैं। सो आपको बोला कि नॉन फ्रूट ट्रीज वैसे तो 77 है, लेकिन एक और कंडीशन भी दी आपको, बोला कि नॉन फ्रूट ट्रीज जो है वो 2 मोर देन है 3 टाइम्स नंबर ऑफ फ्रूट ट्रीज के। और आपको बोला क्या करना है, आपने फ्रूट ट्रीज को जो प्लांटेड हुए फ्रूट ट्रीज को आपने फाइंड आउट करना है। तो इसका आंसर देखते हैं।
तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, number of fruit trees planted, उसको लेट कर लेते हैं हम यहाँ पर एक्स, बिकॉज हमें इसको फाइंड आउट करना है। देन आपको बोला गया यहाँ पर number of non fruit trees planted. अब इनकी बात करते हैं यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर, यहाँ आपको क्या बोला गया है, number of non fruit trees were two more than three times number of fruit trees. Three time fruit trees का मतलब क्या हुआ, मतलब थ्री एक्स। अच्छा, यहाँ पर आप क्या लिख देंगे, number of fruit trees planted, और यहाँ भी लिख देंगे आप ट्रीज। अच्छा, तो आपको क्या बोला गया यहाँ पर, number of non fruit trees planted कितने थे आपको, three times number of fruit trees. तो थ्री टाइम्स मैंने लिख लिया, साथ में क्या बोला है, टू मोर देन, साथ में लिखा है प्लस टू, ठीक है ना। कंडीशन क्या बोली थी, two more than three times number of fruit trees planted, तो ये कंडीशन बन गई। साथ ही साथ आपको बोला है also number of fruit trees planted आपको, नॉन फ्रूट ट्रीज प्लांटेड आपको दिए गए हैं यहाँ पर सेवेंटी सेवन, ठीक है, ये कंडीशन दी है। साथ ही साथ नॉन फ्रूट ट्रीज आपको सेवेंटी सेवन भी दिए हैं, तो मतलब ये दोनों इक्वल कर सकते हैं हम, क्योंकि दोनों साइड लेफ्ट हैंड साइड दोनों की इक्वल है। तो three x plus two equal to क्या हो सकता है, सेवेंटी सेवन। यहाँ से निकालेंगे हम एक्स की वैल्यू, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर टू चला जाएगा बस दूसरी साइड माइनस में, यहाँ बन जाएगा सेवेंटी फाइव। देन यहाँ पर थ्री यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पर चला जाएगा डिवाइड में, सो थ्री वन थ्री टू ज़ा सिक्स, वन कैरी गई, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, सो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेंटी फाइव। तो इसका मतलब क्या हुआ, therefore number of fruit trees planted, तो जो फ्रूट ट्रीज प्लांट किए गए हैं वो कितने हुए ट्वेंटी फाइव, क्योंकि उसको हमने क्या माना था एक्स। तो आपने क्या किया, सिंपली जो कंडीशन दी गई थी उसको पढ़ के हमने उसको न्यूमेरिकली वैल्यू में लिख लिया और देन उसको हम सॉल्व किया। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट हुआ। Moving to next question, question number fourth. Next question is question number fourth, solve the following riddle. So आपको एक रीडल दी है, उसको आपने क्या करना है, सॉल्व करना है। स्टार्टिंग में बोला गया है I am a number, tell my identity, take me seven times over and add a fifty to reach a triple century, you still need forty. So starting से बात करते हैं, आई एम अ नंबर, तो बोला कि मैं एक नंबर हूँ, तो मैंने क्या लिख लिया, let number equal to x. अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला गया आपको, देखो ध्यान से, take me seven times over, तो बोला कि मेरा क्या कर दो, सेवन टाइम्स कर दो, मतलब सेवन एक्स हो गया। देन बोला एंड ऐड अ फिफ्टी, और मुझ में क्या कर दो, फिफ्टी को ऐड कर दो। To reach a triple century, triple century क्या होता है, हमारे पास वन सेंचुरी में बताया था मैंने आपको हंड्रेड रन होते हैं, टू सेंचुरी में टू हंड्रेड रन हो जाएंगे और थ्री सेंचुरी में कितने रन हो जाएंगे, थ्री हंड्रेड। तो बोला to reach a triple century, मतलब ट्रिपल सेंचुरी तक पहुंचने के लिए हमें यू स्टिल नीड फोर्टी, तो आपको फोर्टी की जरूरत है, मतलब फोर्टी को हमें प्लस करना पड़ेगा। तो ये आपको इक्वेशन बनाई मैंने किससे, जो रीडर आपको दी थी, और आपको बोला गया है कि नंबर फाइंड आउट करो, तो एक्स की वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी है। तो पहले देखो यहाँ पर फिफ्टी प्लस फोर्टी हो जाएगा नाइन्टी, यहाँ बन जाएगा थ्री हंड्रेड, देन यहाँ पर नाइन्टी चला जाएगा माइनस में, यहाँ पर प्लस था, थ्री हंड्रेड माइनस नाइन्टी हो जाएगा टू हंड्रेड टेन, यहाँ बन जाएगा सेवन एक्स, देन यहाँ पर सेवन मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ जाके हो जाएगा डिवाइड, तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, जीरो आ गया एज इट इज़, तो एक्स क्या आ गया थर्टी। सो आपको नंबर पूछा गया था, सो नंबर आपके पास कितना आ गया, थर्टी आ गया। सो फोर्थ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, साथ ही साथ एक्सरसाइज 4.4 भी कंप्लीट हुई और Unit 4 भी कंप्लीट हुई। सो नेक्स्ट यूनिट स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इन क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Till then thank you.